नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ गए हैं एक बार आप सभी इस क्लास को शेयर कर दीजिए, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। याद रखिएगा ये जो आपकी क्लास है ये चल रही है CGL, CHSL और CPO SI के लिए, MTS के लिए। ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम जिन क्वेश्चंस को कर रहे हैं वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जरूरी है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं उन सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर कर रहे हैं। पेन पेपर लेकर बैठिएगा, जो कुछ भी नया आपको क्लास में मिले उसे नोट डाउन कीजिएगा, जिससे कि एग्जाम के समय पर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका ये, पौंडीचेरी का क्षेत्र विभाजित पाया जाता है। जो पौंडीचेरी एक यूटी है, इसका जो क्षेत्र है वो कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, कितने हिस्सों में बटा हुआ पाया जाता है, ये पूछ रहा है। The region of Puducherry is found divided into Tamil Nadu, Andhra Pradesh और एवं महाराष्ट्र राज्यों में, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल राज्यों में, तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्यों में, तमिलनाडु, कर्नाटक और गोवा राज्यों में। जो पौंडीचेरी का क्षेत्र है वो इनमें से किसमें जो है आपका <coughs> पाया जाता है, किन तीन राज्य हैं जिन तीन राज्यों में जो पौंडीचेरी यूटी है वो पाया जाता है। अगर आप देखेंगे तो ये है आपका अपना, मतलब अपना प्यारा देश भारत है ना। अगर इसमें अगर आप यूटी देखें या पौंडीचेरी की बात करूं तो एक ये माहे पौंडीचेरी कहां पर है, केरला में है। एक है कराई कलर पौंडीचेरी, कराईकाल तमिलनाडु पौंडीचेरी, और एक है यनम पौंडीचेरी यानी कि आपका आंध्र प्रदेश। केरल हो गया, तमिलनाडु हो गया और आपका आंध्र प्रदेश हो गया। ये तीन राज्य हैं जिन राज्यों में जो है ये पौंडीचेरी जो है ये पाया जाता है। कितने? तीन राज्यों में ये पाया जाता है। चलो इसके साथ साथ कुछ और चीजें यहां पर देख लेते हैं, और वो क्या है, और वो ये है कि जैसे कई बार पूछा जाता है कि किस कंट्री के साथ किस राज्य की सीमा लगती है, है ना। तो जैसे नेपाल है, इसके साथ उत्तराखंड की सीमा लगती है, उत्तर प्रदेश की लगती है, बिहार की लग रही है, सिक्किम की लग रही है और वेस्ट बंगाल की लग रही है। ठीक है, अगर चाइना के साथ बात करें तो लद्दाख की लग रही है, हिमाचल प्रदेश की, उत्तराखंड की, सिक्किम की और इधर अरुणाचल प्रदेश की। ठीक है, अगर बात करें भूटान की तो सिक्किम की, वेस्ट बंगाल की, अरुणाचल प्रदेश की और आसाम की। ठीक, अगर म्यांमार की बात करें तो मिजोरम की सीमा है, मणिपुर की, नागालैंड की और अरुणाचल प्रदेश की। ठीक है, पाकिस्तान की बात करें तो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात, इनकी सीमा इससे लगती है। अफगानिस्तान की बात करें तो ये वाला हिस्सा अफगानिस्तान का लगता है लद्दाख से। किससे? ये वाला जो हिस्सा अफगानिस्तान का है ये लगता है लद्दाख से, तो ये याद रखना। ठीक है, चलो समझ में आया, कोई दिक्कत किसी को नहीं है ना। चलिए आगे चलें, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा यह हो जाएगा आपका केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, यानी कि सही जवाब है आपका सी। क्या है? सही जवाब हो जाएगा आपका सी, तो यह याद रखिएगा। ठीक, आगे, निम्नलिखित में से किस हिंदू त्योहार को थारू लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? एक जनजाति है थारू, वो इनमें से कौन सा एक त्योहार है जिसको शोक के रूप में मनाती है? Which of the following Hindu festival is celebrated by Tharu people as a mourning मतलब शोक फेस्टिवल? दशहरा, दीपावली, होली और नागपंचमी। इनमें से कौन सा एक है जिसको शोक पर्व के रूप में मनाती है? क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका दूसरा। ठीक है, क्या है क्वेश्चन हो जाएगा दूसरा, कौन सा हिंदू त्योहार है जिसे शोक के रूप में यह मनाती है? यह मनाती है दीपावली को। इसको दीपावली को जो है थारू जनजाति शोक के रूप में मनाती है, याद रखिएगा। आगे, प्रायद्वीप भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम क्या है? आप <coughs> प्रायद्वीप का मतलब है आपका ये, प्रायद्वीप का मतलब है आपका ये हिस्सा, या इसे मैं यहां बंगाल तक लेके जाऊं, है ना। बंगाल प्रायद्वीप होता है आपका एक तरह से तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ या तीन ओर से पानी से घिरा हुआ भाग जो है उसको प्रायद्वीप कहा जाता है। ठीक है, यही ये पूछ रहा है कि प्रायद्वीप भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली, मतलब, और इस प्रायद्वीप में भी वो नदियां बतानी है जो पूर्व की ओर बह रही हैं। किस ओर बह रही हैं? जो नदियां पूर्व की ओर बह रही हैं उन नदियों के बारे में बताना। सही क्रम ऊपर से नीचे, सुवर्ण रेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और बैगई। सुवर्ण रेखा, महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, बैगई और पेन्नार। महानदी, सुवर्ण रेखा, गोदावरी, कावेरी, पेन्नार और बेगई। महानदी, सुवर्ण रेखा, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, बेगई और पेन्नार। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब है आपका ए। याद रखना, और क्या याद रखना है, सबसे पहले जो नदी बहती है वो है आपकी सुवर्ण रेखा, उसके बाद बहती है महानदी, उसके बाद है आपकी गोदावरी, फिर है कृष्णा, फिर है पेन्नार, फिर है कावेरी और फिर है बेगई। क्या है? फिर है बेगई। तो ये याद रखना। प्रायद्वीप की सबसे बड़ी नदी जो पश्चिम की ओर बहती है, देखो अगर नदियों में टोटल काउंट किया जाए तो कौन सी नदी है या कौन से नंबर की सबसे बड़ी नदी है? नर्मदा। तो नर्मदा 5वें नंबर की नदी है पूरे भारत की अगर बात की जाए, है ना। लेकिन अगर मैं नर्मदा की बात करूं और साथ में यह कहूं कि पश्चिम की ओर बहने वाली, किसो? पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? तो याद रखिएगा पश्चिम की ओर बहने वाली पहली या प्रथम सबसे बड़ी नदी है ये याद रखिएगा। निकलती है अमरकंटक से, निकलती है अमरकंटक से और नर्मदा घाटी में ये बहती है, मतलब वैली में बहने वाली नदी है। अमरकंटक से एक और नदी है जो निकलती है और वो है सोन, है ना। और इसके बारे में याद रखिएगा ये कहां से निकलती है, ये निकलती है आपका मतलब अमरकंटक से निकलती है। इसका जो प्रारंभिक भाग है, क्या है इसका जो प्रारंभिक भाग है ये कहां, ये घाटी में बहता, मतलब इसका प्रारंभिक भाग है घाटी का, ये याद रखना, ठीक। चलो बढ़िया। निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर भागीरथी और अलकनंदा नदियां मिलती हैं? इनमें से कौन सा एक है जहां से भागीरथी और अलकनंदा नदियां मिलती हैं? Where do the Bhagirathi and Alaknanda river meet at which of the following place? Devprayag, Karnaprayag, Vishnuprayag और रुद्रप्रयाग। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका चौथा, भागीरथी और अलकनंदा नदियां जो हैं वो इनमें से कहां पर मिलती हैं? <clears throat> देखो अगर मैं भागीरथी की बात करूं और अगर मैं बात करूं अलकनंदा की, ये दोनों वो नदियां हैं भागीरथी और अलकनंदा जो मिलकर गंगा बनाती हैं। क्या करती हैं? जो मिलकर गंगा बनाती हैं, याद रखिएगा। और कौन सी जगह है जहां ये मिलती हैं? ये जगह है देवप्रयाग। कौन सी है? ये जगह है देवप्रयाग, जहां पर भागीरथी और अलकनंदा नदियां जो हैं ये दोनों मिलती हैं, ठीक है। और कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग, विष्णुप्रयाग और इसके अलावा एक और है, टोटल 5 प्रयाग हैं, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग, विष्णुप्रयाग और एक और प्रयाग है। कमेंट में लिखकर बताइए कौन सा जो एक और प्रयाग है वो कौन सा है, है ना, कमेंट में लिखिए। आगे है आपका, निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? Which of the following pair of tribe and state are not correct, is not correct. इनमें से कौन सी मैचिंग है जो करेक्ट नहीं है? इनमें से कौन सी एक जनजाति और राज्य है जो करेक्टली मैच नहीं है? जैसे भील जनजाति गुजरात, गद्दी हिमाचल प्रदेश, कोटा तमिलनाडु और टोडा केरल। क्या हो जाएगा? क्वेश्चन है आपका पांचवा, इनमें से कौन सी जनजाति, मतलब कौन सा एक मैचिंग है जो करेक्ट नहीं है? अगर बात की जाए आपकी डी, टोडा जनजाति जो है वो केरल में नहीं है। टोडा जनजाति जो है वो केरल में नहीं है। केरल में एक जनजाति है, क्या नाम है उसका, जो केरल में पाई जाती है, मतलब नीलगिरी की पहाड़ियों में पाई जाती है वो जनजाति। टोडा कहां पर पाई जाती है यह आपको कमेंट में लिखकर बताना, नीचे कमेंट में लिखकर बताना है कि जो टोडा जनजाति है यह पाई कहां जाती है। नीलगिरी में पाई जाती है, जगह कौन सी है यह बताना, ठीक है, याद रखना नीलगिरी में पाई जाती है, जगह कौन सी है वो बताना, ठीक। राज्य कौन से राज्य में हलाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाई जाती है? In which state Halam Notia tribe are mainly found. Tribe है हलाम और एक ट्राइब है नोटिया, ये किस स्टेट में पाई जाती है ये पूछ रहा है। क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका सी, यानी कि त्रिपुरा। कहां पर? त्रिपुरा में ये पाई जाती है, ये याद रखना। कुछ नेशनल पार्क के नाम लिख रहा हूं मैं यहां, बहुत से क्वेश्चन है मुझे आज आपसे पूछने है ना। जैसे नेशनल पार्क के कुछ नाम लिख रहा हूं, इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं, ठीक है। जैसे आपको बताना है क्लाउडेड लेपर्ड कहां का है। क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क जो है ये कहां पर है? एक है जीवाश्म नेशनल पार्क, ये कहां पर है? एक है डायनासोर नेशनल पार्क, ये कहां पर है? <clears throat> इसके अलावा एक है आपका <coughs> हाँ मानस कहां पर है, ठीक है। एक है आपका काजीरंगा, ये कहां है, ठीक है। इसके अलावा एक नेशनल पार्क और है, और वो कौन सा है? तो याद रखिएगा काजीरंगा के अलावा एक हो जाएगा आपका जो आपको बताना इंपॉर्टेंट है, है ना, कई बार गंगोत्री, ये कई बार पूछा गया है। गंगोत्री नेशनल पार्क जो है ये कहां पर है? एक बताओ बांधवगढ़, कौन सा, ये आपको बताने, इसके आंसर मैं नहीं दूंगा, बांधवगढ़। और एक बताओ बांदीपुर, ठीक है। और एक और बताओ और जिसका नाम है आपका पेरियार, कौन सा? एक है आपका पेरियार। ये नेशनल पार्क है, इनके नाम आपको कमेंट में लिखकर बताने, ठीक है। इन सभी नेशनल पार्क के नाम क्या करने, कमेंट में लिखकर आपको बताने, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे, भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जानते हैं? Why what name is the Yarlung Zangbo river known in India? Ganga, Sindhu, Brahmaputra और महानदी। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका 7। क्या है क्वेश्चन है आपका 7, पूछ रहा है यारलुंग जांगबो नदी जो है इसे किस नाम से जानते हैं? Why what name is the Yarlung Zangbo river known in India? Ganga, Sindhu, Brahmaputra और महानदी। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा आपका सी। देखो ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में यारलुंग नदी से के नाम से जानते हैं। कहां पर?
तिब्बत में। अगर इसे आप अरुणाचल प्रदेश में देखेंगे तो आप इसे दिहांग नाम से जानेंगे, ठीक है। आसाम में इसे ब्रह्मपुत्र कहते हैं। और अगर मैं बात करूं बांग्लादेश की तो बांग्लादेश में इसको जमुना कहते हैं। बांग्लादेश में क्या कहते हैं? बांग्लादेश में इसको जमुना कहा जाता है, ये याद रखना। बांग्लादेश में क्या कहते हैं? बांग्लादेश में इसको कहा जाता है जमुना, ठीक है। आगे, कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? Through which state does Kaveri river pass? Gujarat, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Kerala, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra और तमिलनाडु। जो कावेरी नदी है वो इनमें से किस राज्यों से होकर गुजरती है? कौन सा एक राज्य है जहां से कावेरी गुजरती है? तो याद रखना कावेरी जो है ये कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। कावेरी का जो अपवाह तंत्र है ये तीनों में, मतलब अगर मैं यहां की बात करूं तो यह है कुछ कर्नाटक, ठीक है, यह है आपका केरल और सॉरी, और ये हो जाएगा आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु, कर्नाटक और केरला, है ना। इसका जो जैसे जो नदी है इसका अपवाह तंत्र इन तीनों में फैला हुआ है, ये याद रखना। इसका जो अपवाह तंत्र है ये इन तीनों में फैला हुआ है। कहां? केरल, कर्नाटक और आपका तमिलनाडु, ठीक है। आगे, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? इनमें से कौन सी नदी है जो एस्चुरी नहीं बनाती है? Which of the following river does not form estuary? Narmada, Tapti, Mandovi या महानदी। इनमें से कौन सी नदी है जो एस्चुरी नहीं बनाती है? तो अगर बात की जाए एस्चुरी की, और इनमें से कौन सी नदी है जो एस्चुरी या मैं ये कहूं आपका ज्वार नदमुख, एस्चुरी या ज्वार नदमुख नहीं बनाती है? नर्मदा बनाती है, ताप्ती बनाती है, मांडवी भी बनाती है, पर महानदी जो है ये डेल्टा बनाती है। जो महानदी है ये क्या बनाती है? ये बनाती है डेल्टा। क्या बनाती है? डेल्टा, ठीक है। कावेरी डेल्टा, कृष्णा नदी बनाती है डेल्टा, महानदी, गंगा बनाती है, है ना। आगे, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरबन डेल्टा। कौन सा? सुंदरबन डेल्टा, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियों से मिलकर बना है। गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियों से मिलकर बना है आपका कौन सा? तो याद रखिएगा सुंदरबन डेल्टा, जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। जो क्या है? जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, ठीक है। <clears throat> किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं, Paris, Swan, Perth, Seine, Cairo, Congo और बुडापेस्ट, डेन्यूब। यह बताना है कि पेरिस में यह स्थित है, पर्थ जो है ये यहां पर है, काहिरा इस नदी के किनारे है, बुडापेस्ट इस नदी के किनारे। कौन सा किस नदी के किनारे है यह पूछ रहा है ना, और इनमें से कौन सा मैचिंग करेक्ट नहीं है यह बताना, ठीक है। जैसे पेरिस जो है ये स्वान नदी के किनारे है, पर्थ सीन नदी के किनारे है, जो काहिरा है यह कांगो नदी के किनारे है, पर बुडापेस्ट डेन्यूब नदी के किनारे नहीं है। जो बुडापेस्ट है यह डेन्यूब नदी के किनारे नहीं है। कमेंट में लिखकर बताओ क्या यह किसी नदी के किनारे है भी या नहीं, लिखो। अच्छा बताओ लंदन किस नदी के किनारे है, न्यूयॉर्क, ये दोनों बताओ लंदन किस नदी के किनारे है और न्यूयॉर्क जो है ये किस नदी के किनारे है ये बताना। आगे, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी देश और राजधानी सुमेलित नहीं है? एक तरफ देश दिए हैं, एक तरफ उनकी दी है कैपिटल, और इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? Which of the following pair country and capital is not correctly match? चीन की राजधानी बीजिंग है, जापान की क्योटो है, ऑस्ट्रेलिया की वियना है और थाईलैंड की बैंकॉक है। इनमें से कौन सा <coughs> सही नहीं है यह पूछ रहा है ना, इनमें से कौन सा सही नहीं है यह बताओ। मतलब एक तरफ राजधानी दी है, एक तरफ दिए हैं उनकी मतलब एक तरफ देश दिए, दूसरी तरफ उनकी राजधानी दी है। पूछ रहा है इन दोनों में से कौन सा मैचिंग जो है वो करेक्ट नहीं है। तो याद रखना जापान सही नहीं, जो है ये वाला गलत है। जापान की जो राजधानी है वो टोक्यो है। जापान की जो राजधानी है वो क्या है? वो है टोक्यो, ठीक है। सबसे अधिक तीव्रता के भूकंप यहां आते हैं, जो रिंग ऑफ फायर है आपका, है ना, जैसे है ना ऑस्ट्रेलिया है ना, चाइना और जापान वगैरह, ये वाला जो हिस्सा है ना पैसिफिक ओशियन का, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, जापान, कोरिया वगैरह सभी है, थाईलैंड वगैरह ना, छोटे छोटे, ये किसमें आता है ये, और ये नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ये है आपका पैसिफिक ओशियन, और इस पैसिफिक ओशियन से संबंधित है रिंग ऑफ फायर। इस पैसिफिक ओशियन से संबंधित है क्या? रिंग ऑफ फायर, तो ये याद रखना, ठीक है। क्या संबंधित है? रिंग ऑफ फायर इससे संबंधित है, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है, अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है यह पूछ रहा है। International day of non violence is observed on, कब से मनाया जा रहा है? 2014 से मनाया जा रहा है। कब से मना रहे हैं? 2014 से इसे मनाया जा रहा है। International day of non violence, non violence जो है यह मनाया जाता है आपका 2 अक्टूबर को। कौन सा? 2 अक्टूबर को। 23 मार्च है आपका शहीद दिवस, किस किस को फांसी हुई थी इस दिन ये बताना है, ठीक है। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। क्या हुआ था? जो महात्मा गांधी हैं इनका जन्म हुआ था कब? 2 अक्टूबर को, तो ये याद रखना। उल्फा उग्रवादी किस राज्य से संबंधित है? ULFA militant belong to which state? जो उल्फा है ये किस स्टेट से संबंधित है? मिलिटेंट है। बाद में जो है भारत सरकार द्वारा इनका समझौता हुआ और ये जो उग्रवादी संगठन है ये थोड़ा सा शांत हो गया, है ना। पूछ रहा है किस राज्य से ये संबंधित है, तो याद रखिएगा ये संबंधित है आसाम से। इसी तरह से एक और है लिट्टे, आतंकी संगठन है ये उग्रवादी संगठन है। ये लिट्टे जो है ये आतंकी संगठन है। ये श्रीलंका और तमिलनाडु, श्रीलंका और तमिलनाडु से यह संबंधित है। अब तमिलनाडु में इसका प्रभाव नहीं है पर श्रीलंका में है, ठीक है। श्रीलंका में ही ये उत्पन्न हुआ था लिट्टे। किसका? कौन सा? लिट्टे, तो ये याद रखना, ठीक है। आंतरिक सुरक्षा अकादमी अब स्थित है। जो आंतरिक सुरक्षा अकेडमी है ये कहां स्थित है? International security academy is located at Mount Abu, Nashik, Hyderabad और पुणे। आंतरिक सुरक्षा अकेडमी जो है ये इनमें से कहां पर स्थित है? Internal security academy is located at Mount Abu, Nashik, Hyderabad और पुणे। कहां पर अब स्थित है? तो <coughs> याद रखना ये हो जाएगी माउंट आबू। कहां पर है ये? राजस्थान में। कहां पर है ये? है राजस्थान में। माउंट आबू पर ही एक मंदिर है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर। कौन सा? दिलवाड़ा का जैन मंदिर, संगमरमर का ये बना हुआ है और जैन धर्म से जो है ये संबंधित है। इसके वास्तुकार थे विजयपाल और वास्तुपाल, है ना। नाम क्या आता है? वास्तुपाल और शायद विजयपाल, ये दो नाम है, पर वास्तुपाल कंफर्म है, ये याद रखना, ठीक है। <clears throat> कौन? वास्तुपाल ने इसे बनवाया था। किसको? दिलवाड़ा के जैन मंदिर को। जो माउंट आबू है ये अरावली की पहाड़ियों में है और अरावली की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो याद रखिएगा वो है गुरु शिखर। गुरु शिखर इसकी सबसे ऊंची चोटी है। आगे, भारत में प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त 1987 में कहां हुई? पहला विधि विश्वविद्यालय है जो 1987 में स्थापित हुआ है, कहां पर? Where was the first law university established in India in August 1987? Trivandrum, Ahmedabad, Bengaluru और नई दिल्ली। कहां पर जो है ये स्थापित हुआ है? तो याद रखिएगा सबसे पहले यह स्थापित हुआ है बेंगलुरु में। कहां पर? बेंगलुरु में, ये याद रखना, ठीक है। बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है और याद रखना इसी को जो है भारत की सिलिकॉन वैली भी कहते हैं।
भारत की सिलिकॉन वैली भी इसे कहा जाता है, तो ये याद रखना। ठीक, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और कहां पर प्रारंभ हुई? Panchayati Raj system in India was first started in Rajasthan and, और कहां पर जो है ये स्टार्ट हुई है? स्टार्ट हुई है ये 1959 में, डेट है 2 अक्टूबर। दूसरी है 1959 में, डेट है 11 अक्टूबर। ठीक है, इससे पहले पंचायत को लेकर एक समिति बनी थी 1957 में। कब? 1957 में, और इसे बोलते हैं बलवंत राय मेहता समिति। क्या बोलते हैं? बलवंत राय मेहता समिति इसे कहा जाता है। इसी के आधार पर यहां पर 2 अक्टूबर में बना राजस्थान पर, और यहां बना है हैदराबाद, है ना, आंध्र प्रदेश में। सॉरी, दूसरा जो राज्य है वो क्या है? वो है आंध्र प्रदेश। ठीक है, राजस्थान में जगह है नागौर। राजस्थान की जगह कई बार पूछ लेता है। आंध्र प्रदेश में कौन सी जगह है ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। आंध्र प्रदेश की कौन सी जगह है वो आपको कमेंट में लिखकर बताना है। ठीक है, आंध्र। पंचायती राज दिवस मनाते हैं 24 अप्रैल को। पंचायती राज दिवस जो है यह मनाया जाता है 24 अप्रैल को। 2010 से इसे मना रहे। कब से? 2010 से इसे मना रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है? Which one of the following committee is not related to Panchayati Raj institution? PVN Rao समिति, ML Singhvi, Ashok Mehta, Balwant Rai. इनमें से कौन सी पंचायती राज से संबंधित नहीं है? क्या नहीं है? इनमें से कौन सी समिति है जो पंचायती राज से संबंधित नहीं है? तो याद रखना पीवी नरसिम्हा राव ये आर्थिक मामलों से संबंधित है। किससे? आर्थिक मामलों से यह संबंधित है। बाकी की तीनों पंचायत से संबंधित है। यह संवैधानिक दर्जा को लेकर बात करती है, यह द्विस्तरीय पंचायत को लेकर बात करती है, और यह त्रिस्तरीय पंचायत को लेकर बात करती है। ठीक है, त्रिस्तरीय, द्विस्तरीय और संवैधानिक दर्जे को लेकर। ठीक है, आगे कौन सी भाषा हमारे संविधान की 8वीं सूची अनुसूची में शामिल नहीं है? देखो 8वीं अनुसूची से समझ में आता है कि इसमें भाषाएं दी गई हैं। क्या दी गई हैं? भाषाएं। Which language is not included in the 8th schedule of our constitution? है ना, गुजराती, कश्मीरी, राजस्थानी और डोंगरी कौन सी शामिल नहीं है? किसमें? 8वीं अनुसूची में। इसमें जो शामिल नहीं है वो है राजस्थानी। इसमें जो शामिल नहीं है वो है राजस्थानी। और डोंगरी जो है ये सबसे बाद में जुड़ी है, मतलब चार भाषाएं जो बाद में जुड़ी, बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली, है ना। ये चारों क्या है? ये सबसे बाद में जुड़ी हैं, ये याद रखना।
अच्छा, आगे, भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? Who has the right to grant national और regional party status to various political parties of India? संसद, राष्ट्रपति, चुनाव आयोग, सर्वोच्च न्यायालय। इनमें से कौन सा एक है जो राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार जो है, मतलब इनमें से कौन है जो किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल का दर्जा प्रदान करता है? संसद, राष्ट्रपति, चुनाव आयोग या सर्वोच्च न्यायालय। तो अगर बात की जाए कि कौन है जो क्षेत्रीय या राज्य दर्जा राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा देता है, यह अधिकार है चुनाव आयोग के पास। चुनाव आयोग आर्टिकल 324 के तहत वर्णित है, यह याद रखना, ठीक है। संसद का गठन आर्टिकल 79 के तहत होता है। आर्टिकल 52 में लिखा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा 52 में, 79 संसद का गठन, 324 है आपका निर्वाचन आयोग, ठीक है। इसके अलावा एक चीज और जो आपको याद रखनी है वो ये कि संसद जो है, है ना, ये तीन से मिलकर बनी है, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। लोकसभा का गठन आर्टिकल 181 है और राज्यसभा का गठन है आर्टिकल 80। राज्यसभा का आर्टिकल 80 और लोकसभा का है 81। आगे, निर्वाचन आयुक्त हटाया जा सकता है। The election commissioner can be removed by, मुख्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा, by the chief election commissioner, प्रधानमंत्री बाय the prime minister, मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा, by the president of the advice of chief election commissioner, Bharat के मुख्य न्यायाधीश द्वारा, by the chief justice of India. जो निर्वाचन आयुक्त है इसको हटाया जा सकता है। कौन है इनमें से जो इसको हटा सकता है, है ना, कौन हटा सकता है? तो देखो, निर्वाचन आयुक्त को हटाना है तो उसके लिए सिफारिश करनी पड़ेगी मुख्य निर्वाचन आयुक्त को। जैसे ही मुख्य निर्वाचन आयुक्त इसका परामर्श देगा या सिफारिश करेगा, राष्ट्रपति इसे हटा देगा। राष्ट्रपति क्या करेगा? राष्ट्रपति इसे हटा देगा। लेकिन अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना होगा तो इसके लिए अभियोग लाया जाएगा। अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाना है तो इसके लिए अभियोग लाया जाएगा। कहां पर? संसद में। कहां पर? संसद में उसके लिए अभियोग लेकर आया जाएगा, यह याद रखना, ठीक है। आगे, निम्न में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? Which of the following is not related to the election commission. इनमें से कौन सा एक है जो जिसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है, है ना। Which of the following is not related to the election commission. चुनाव की अधिसूचना जारी करना, issuance of notification of election, चुनाव चिन्ह का बंटवारा करना, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्शन सिंबल्स, चुनाव की वैधता का निपटारा, to settle the validity of the election, चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो, the conduct election peacefully. इनमें से चुनाव आयोग का कौन सा एक काम नहीं है? इनमें से कौन सा एक काम चुनाव आयोग नहीं करता? इनमें से कौन सा एक काम है जो चुनाव आयोग का है ही नहीं? अगर बात की जाए चुनाव आयोग के काम की तो इनमें से कौन सा नहीं है? चुनाव की अधिसूचना जो जारी है ये राष्ट्रपति करता है, चुनाव आयोग नहीं करता। इसकी जो अधिसूचना है ये जारी करने का काम राष्ट्रपति का है, ना कि किसका, ना कि चुनाव आयोग का। ठीक है, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये पूछ रहा है। पर किससे? यार ये क्वेश्चन ही गलत है, इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। ठीक है, निम्न में से कौन सा जनसंख्या की जनांकिकीय विशेषताओं का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या की जनांकिकीय विशेषताओं का हिस्सा नहीं है? Which of the following is not a part of the demographic characteristics of the population? जनसंख्या का घनत्व, रहन सहन का स्तर, लिंगानुपात, ग्रामीण शहरी जनसंख्या। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपका 23, है ना। पूछ रहा है आपसे कि इनमें से जो जनसंख्या की जनांकिकीय विशेषताओं का हिस्सा जो है ये इनमें से कौन सा नहीं है, है ना, कौन सा नहीं है? तो याद रखिएगा इसके लिए जो सही जवाब हो जाएगा जनसंख्या का घनत्व ये है, लिंगानुपात ये भी है, ग्रामीण और शहरी जनसंख्या ये भी है, पर रहन सहन का स्तर किसका क्या है इसका इससे कोई लेना देना नहीं है। रहन सहन का स्तर किसका क्या है इससे इसका कोई लेना देना नहीं है, ये याद रखना। ठीक, स्थायी जनसंख्या संरचना के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का चयन करते हैं, या आपको चयन करना पड़े तो कीजिए। स्थायी जनसंख्या संरचना के लिए एक चयन करना है। बढ़ती हुई जन्म दर और स्थिर मृत्यु दर, rising birth rate and stable death rate, घटती हुई जन्म दर और बढ़ती हुई मृत्यु दर, decreasing birth rate and increasing death rate, शिशु स्थिर जन्म दर और मृत्यु दर, constant birth rate and death rate, स्थिर जन्म दर और घटती हुई मृत्यु दर, steady birth rate and declining death rate. Question क्या है? क्वेश्चन है आपका 24, आपको बताना है इसके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा। इसके लिए सही जवाब जो है ये क्या होगा ये पूछ रहा है। अगर स्थायी जनसंख्या संरचना की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका सी, जन्म स्तर दर और मृत्यु दर। क्या हो जाएगा? जन्म स्तर दर और मृत्यु दर, ये याद रखना। ठीक है, आगे निम्नलिखित कंपनियों में से किस एक ने ई चौपाल नामक ग्रामीण विपणन तंत्र प्रारंभ किया है? Which one of the following companies has started a rural marketing system called e Chaupal? जो एक विपणन तंत्र है, जो एक आपका मार्केटिंग सिस्टम है, है ना, वो इनमें से कौन सा एक? ITC, Dabur, Procter and Gamble और हिंदुस्तान लीवर। ई चौपाल नामक जो ग्रामीण तंत्र है वो इनमें से किस एक ने शुरू किया है ये पूछ रहा है ना, किसने शुरू किया है? तो याद रखिएगा इसे जिसने शुरू किया है वो है आईटीसी। क्या हो जाएगा? आईटीसी, ये याद रखना है ना।
कंपनी है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, ठीक। कल्प योजना है एक क्या? The Kalp Yojana is a स्वास्थ्य योजना, शैक्षणिक योजना, गृह निर्माण योजना, कर विवाद समाधान योजना। जो कल्प योजना है वो एक्चुअल में क्या है यह पूछ रहा है। अगर कल्प योजना की बात की जाए तो जो कल्प योजना है यह लेकर आई गई थी आपकी शैक्षिक योजना। क्या है यह है आपकी शैक्षिक योजना, तो यह याद रखना, मतलब एजुकेशन प्लानिंग है, एजुकेशन से संबंधित है कल्प। किससे? एजुकेशन से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित है आपकी कल्प, तो यह याद रखना। अच्छा, सीएजी क्या कार्य करते हैं ये पूछ रहा है, ठीक है। CAG of India, controller and auditor general perform the function of नागरिक स्वतंत्रता के संरक्षक के रूप में, as a protector of civil libraries, लोक वित्त संरक्षक के रूप में, as custodian of public finance, सरकार के मुख्य विधिक सलाहकार के रूप में, as the chief legal adviser to the government, उपरोक्त सभी के संरक्षक के रूप में, as the guardian of all the above. जो सीएजी है, जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है या नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, ये इनमें से कार्य करता है क्या? तो याद रखिएगा इसका जो कार्य है ये है लोक वित्त संरक्षक के रूप में, as a custodian of public finance. जो पब्लिक फाइनेंस है उसके कस्टोडियन के रूप में जो है कैग या कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है ये कार्य करता है। कभी कभी समाचार में आने वाली गॉडगिल समिति रिपोर्ट और कस्तूरी रंजन किससे संबंधित है? कई बार आप न्यूज देखते होंगे, सुनते होंगे, पढ़ते होंगे, तो कई बार कोई अगर लेख या कोई आर्टिकल आया है, लिखा हुआ है किसी ने, तो उसमें कई बार गॉडगिल समिति मेंशन करते हैं, कई बार जो है आपकी कस्तूरी रंजन समिति मेंशन की जाती है। पूछ ये रहा है कि जब ये मेंशन की जाती है तो ये किससे संबंधित है? The Gadgil committee report and the Kasturi Rangan committee report which are sometimes in news are related to संवैधानिक सुधार, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स, गंगा कार्य योजना यानी गंगा एक्शन प्लान, नदियों को जोड़ना, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, पश्चिमी घाटों का संरक्षण, protection of the western Ghat, किस एक से ये संबंधित है? तो याद रखिएगा पश्चिमी घाट के संरक्षण से ये संबंधित है। किससे? पश्चिमी घाट के संरक्षण से। निम्नलिखित में से कौन सा देश एशिया पैसिफिक ट्रेड एग्रीमेंट का सदस्य नहीं है? इनमें से कौन सा है जो एशिया पैसिफिक ट्रेड एग्रीमेंट जो है उसका क्या नहीं है, उसका पार्ट या उसका एक सदस्य जो है ये नहीं है? क्या होगा इसका जवाब ये बताना। क्वेश्चन है आपका 29। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन हो जाएगा आपका 29, ठीक है। क्या हो जाएगा? तो हाँ, म्यांमार नहीं है, है ना। जो एशिया पैसिफिक ट्रेड एग्रीमेंट है उसका हिस्सा म्यांमार नहीं है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट एक वार्षिक प्रकाशन है किसका? A world development report is an annual publication of संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, अंतरराष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक का, International Bank for Reconstruction and Development, विश्व व्यापार संगठन का, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष का, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन जो है आपका ये हो जाएगा आपका 30। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये एक वार्षिक प्रकाशन है। कौन जो है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये निकालता है? तो याद रखिएगा ये निकालता है अंतरराष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास bank, International Bank for Reconstruction and Development bank. इसको बाद में किस नाम से जाना जाने लगा ये भी बताना। आगे, भारत सरकार का व्यय किस पर इमदाद के कारण अधिकतम है? मतलब इनमें से कौन सा एक है जिस पर सब्सिडी, इमदाद मतलब सब्सिडी जो दी जाती है इसके कारण अधिकतम है। The expenditure of the government of India is maximum due to subsidy to LPG को, खाद्यान्न को, उर्वरक को या तेल को। इनमें से किस पर सब्सिडी भारत सरकार या जो है वो सबसे अधिक देती है ये पूछ रहा है, है ना। क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका डी, यानी कि तेल यानी कि ऑयल। ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक करेंसी नोट जारी करता है। जो भारतीय रिजर्व बैंक है वो करेंसी नोट जारी करता है किस एक के अंतर्गत? Reserve Bank of India issue currency notes नियत प्रत्ययी प्रणाली के अंडर फिक्स्ड फिड्यूशियरी सिस्टम। अगला है आपका अधिकतम प्रत्ययी प्रणाली के अंतर्गत अंडर मैक्सिमम फिड्यूशियरी सिस्टम, नियत न्यूनतम आरक्षण प्रणाली के अंतर्गत under the fixed minimum reservation system, अनुपाती आरक्षण प्रणाली के अंतर्गत under proportional reservation system. Question क्या है? क्वेश्चन हो जाएगा आपका 32, सही जवाब हो जाएगा आपका सी, नियत न्यूनतम आरक्षण प्रणाली के अंतर्गत। आगे, किसी देश का निवल राष्ट्रीय उत्पाद होता है, the net national product of a country is, सकल घरेलू उत्पाद में मूल्यह्रास भत्ते घटाकर, सकल घरेलू उत्पाद में विदेशों से निवल आय जोड़कर, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से विदेशों से निवल आय घटाकर और सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्यह्रास भत्ते को घटाकर। अगर आपको निवल यानी कि नेट नेशनल इनकम NNP अगर आप जानना चाहते हैं, प्राप्त करना चाहते हैं, तो जो आपका जीडीपी है उसमें से आपको जो डेप्रिसिएशन है, जो मूल्यह्रास है, उसे घटाना होगा। अगर आप इतना कर देते हैं तो आपको जो नेट नेशनल इनकम है ये पता चल जाएगी। निम्नलिखित में से किस कोटि के कामगारों को खेतीहर कहा जाता है? इनमें से किस प्रकार के जो कामगार हैं उनको खेतीहर कहते हैं? Which of the following categories of workers are called agriculturalist? जिनकी अपनी जमीन हो और खेती करते हो, जो जमीन पट्टे पर लेकर खेती करते हो, जो दूसरों की जमीन पर खेती करते हो, जिनकी जमीन हो और दूसरों से या संस्थाओं से पट्टे पर लेकर खेती करते हैं। कहा इनमें से कौन से कामगार हैं जिनको खेतीहर कहते हैं? <clears throat> कौन से हैं जिनको खेतीहर कह सकते हैं? जो चार ऑप्शन दिए हैं इन चार ऑप्शन में से कौन सा एक है जिसे आप खेतीहर कह सकते हैं? तो यह हो जाएगा जो दूसरों की जमीन पर खेती करते हो। ठीक है, आगे, भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? When was the railway system established in India? Question क्या है? क्वेश्चन आपका 35। रेलवे तंत्र कब स्थापित किया जाता है? When was the railway system established in India किया गया था। पहली रेल चली थी हमारे यहां मुंबई से थाने, डलहौजी के समय में, डलहौजी के समय में चली थी, 1853 में चली थी। कब? 1853 में चली थी, ये याद रखना। सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? When was the community development programme started? जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम है ये कब शुरू हुआ है ये पूछ रहा है। 1947, 1950, 52 और 55। कब शुरू हुआ है? यह शुरू हुआ है आपका 1952 में। ठीक है, आगे, कस्टर्ड पाउडर तैयार करने में निम्नलिखित में से किसका सामान्यतः प्रयोग किया जाता है? Which of the following is commonly used in the preparation of custard powder? जो आपका कस्टर्ड पाउडर होता है इसमें इनमें से किसका यूज करते हैं? रागी का, मक्का का, गेहूं का या चावल का? किसका प्रयोग किया जाता है जिससे कस्टर्ड पाउडर जो है ये तैयार होता है? तो यह किया जाता है मक्का का, मेज या मक्का का प्रयोग जो है इसमें होता है, ये याद रखना। ठीक, आगे, निम्नलिखित में से कहां स्तूप नहीं है? स्तूप क्या है? ये आधी आकृति अंडे की जिसके ऊपर हर्मिका और छत्र होती है, बीच में प्रदक्षिणा पद होता है, है ना, चारों ओर जिसके वेदिका होती है, चारों ओर जिसके वेदिका होती है, ये क्या है? ये है स्तूप। सांची में है, अशोक ने बनवाया है, भरहुत में है, पुष्यमित्र शुंग ने बनवाया है, धमेक में भी है, लेकिन रांची में नहीं है। <clears throat> कहां नहीं है? रांची में जो है स्तूप नहीं है, तो ये याद रखना। आगे, निम्नलिखित में से किसको भारत की श्रिम्प राजधानी कहा जाता है? Which of the following is known as shrimp capital of India? इनमें से किसको भारत की श्रिम्प कैपिटल कहते हैं? मैंगलुरु, नागपट्टनम, कोची और नेल्लूर। अगर बात की जाए श्रिम्प राजधानी की तो नेल्लूर को कहा जाता है। <clears throat> किसको? नेल्लूर को कहते हैं, याद रखना। आगे, राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष कौन है? Who is the president of National Integration Council, NIC? National Integration Council जो है इसके अध्यक्ष कौन है? पदेन अध्यक्ष हैं, है ना। इसमें मुख्यमंत्री वगैरह सब शामिल होते हैं, तो और प्रधानमंत्री भी, तो प्रधानमंत्री का पद सबसे बड़ा है, तो वही इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए। पेन पेपर लेकर आप बैठे ही होंगे, जो कुछ भी नया मिला होगा आपने नोट ही किया होगा। दिल्ली पुलिस 2023 के लिए राजधानी बैच है, 100% सिलेक्शन के लिए लाइव क्लासेस यहाँ चलती हैं, इससे जुड़िए। यूपी पुलिस के लिए है आपके पास सिपाही बैच, 100% सिलेक्शन के लिए लाइव क्लासेस है, इसे ज्वाइन कीजिए। महावीर बैच है आपका बिहार पुलिस के लिए, तो इससे जुड़ जाइए। मुक्ति बैच है आपका एसएससी MTS के लिए। मैथ और रीजनिंग के लिए रोज रात 8 बजे एकदम बेसिक से क्लास होती है। आपके अपने अजय सर जो है इस क्लास को कराते हैं। अजय सर आपको बताते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, कैसे आप इन्हें एकदम बेसिक से ट्रिक लगा के कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी। कुछ लिंक है, जैसे ये है ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके प्ले स्टोर पर जाके जिस चैट बॉक्स में आप अभी हैं इसमें ऊपर पिन भी किया गया होगा, है ना, यहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहां मिलेगा आपको daily quiz, mock test, important note, e book और भी बहुत सी सुविधाएं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। जिन बच्चों ने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है जिस पर आपकी हर एक क्लास शेयर होती है, कोई नया इनिशिएटिव या थॉट होता है यहीं शेयर करते हैं। आपके एग्जाम से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है यहीं प्रोवाइड कराए जाते हैं। यह है आपके अपने परिवार SSC maker के यूट्यूब चैनल का लिंक, इसे आपको शेयर करना है अधिक से अधिक, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। इस क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए, पेन पेपर लेकर बैठे कीजिए, जो कुछ भी नया आपको क्लास में मिले उसे नोट डाउन आप कर सके। आज की क्लास के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।